Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। आज हिमाचल प्रदेश की बात करें, काफ़ी बड़ा दिन है हिमाचल प्रदेश के लिए। काफ़ी लंबे समय से इंतजार थी कि हिमाचल प्रदेश में जो मंत्रिमंडल का विस्तार है आखिर ये कब होगा। तो आपको बता दें 30 जुलाई 2020 को हिमाचल प्रदेश के कैबिनेट के जो तीन पद खाली थे वो भर दिए गए हैं। अब एक संपूर्ण कैबिनेट के साथ में हिमाचल प्रदेश सरकार जयराम जी के नेतृत्व में आगे अपना कार्यभार संभालेगी। आपको बता दें इस वीडियो में से हर परीक्षा के लिए दो से तीन प्रश्न आपके पक्के बन जाएंगे। कंप्लीट स्टडी करेंगे jai ram thakur जी द्वारा कब शपथ ली गई, उसके बाद किस तरह से इनका आगे तक अभी जो ढाई वर्षों का कार्यकाल रहा है, किस तरह से इन्होंने अपना कार्यक्रम को आगे बढ़ाया है, कितने इनके कैबिनेट में मंत्री पहले थे, कितने अब है, सारे के सारे प्रश्नों का हम एक कंप्लीट कवरेज यहाँ पे करेंगे। यदि आप इस यूट्यूब चैनल पर हमारे बिल्कुल नए हैं तो आप इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी यूट्यूब चैनल पर हर रोज़ सुबह आपको हिमाचल प्रदेश, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर से अति महत्वपूर्ण एमसीक्यू पढ़ाए जाते हैं। नियमित रूप से उन्हें सुनिएगा। हाल ही में जेबीटी एंट्रेंस जो कि डीएलएड की परीक्षा के नाम से भी ये परीक्षा जानी जाती है, इसमें 25 में से 25 के प्रश्न हमारे प्लेटफॉर्म से ही संबंधित थे। तो आइए शुरुआत करते हैं हिमाचल प्रदेश कैबिनेट विस्तार में अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। सबसे पहले याद रखिएगा नाइन्टी फर्स्ट इक्यानवा संशोधन किया गया वर्ष 2003 में भारतीय संविधान में। इसमें कहा गया कि जो मंत्रिमंडल का आकार है ये 15% तक की सीमित होना चाहिए। नहीं तो आप देखते थे अक्सर कि जिस दल की सरकार बनती थी वो अपने सभी जितने भी उनके चेते होते थे उनको मंत्री बनाना शुरू कर देते थे, जिससे बहुत ही ज़्यादा खर्चा पड़ता है सरकार के ऊपर। विभिन्न तरह की जो सामाजिक गतिविधियाँ होती है, जो विकासात्मक गतिविधियाँ हैं, वो गतिविधियाँ भी प्रभावित होती है। तो अब देखिए हिमाचल प्रदेश में सिक्सटी एट सीट्स है, अठासठ हमारे पास क्या है विधानसभा की सीट्स है। इसी में से निकाला जाए तो 10-10 मतलब 2 या 3% के आसपास बैठता है हमारे पास 15%। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश से 11 मंत्री बनाए जा सकते हैं और बाहर में मुख्यमंत्री साहब होंगे। यदि आप पिछली बात करें, पिछली जो वीरभद्र सिंह जी की सरकार रही हिमाचल प्रदेश में 5 वर्षों में, तो उसमें भी क्या किया गया था, 11 उनके मिनिस्टर रहते थे, बाहर में वहाँ पर मुख्यमंत्री जी थे और उसके साथ में 10 या 11 के आसपास सीपीएस भी बनाए गए थे। सीपीएस इसीलिए बनाए गए थे जो कि एक मंत्री होता है उसके साथ में उन्हें अटैच किया जाता है ताकि विभिन्न तरह के जो मंत्रियों का कार्यभार है छोटा हो सके, लेकिन उसमें भी बहुत ज़्यादा खर्चा होता है। तो जयराम सरकार ने यहाँ पे इस बार कोई भी सीपीएस नहीं बनाया है। हालांकि इनके द्वारा दो मुख्य सचेतक और एक और पोस्ट होती है डेप्टी सचेतक की, दो पोस्टें क्रिएट की गई थी। उसके अलावा किसी भी तरह की इसकी सीपीएस की अपॉइंटमेंट्स गवर्नमेंट द्वारा नहीं की गई है, ये भी आपने याद रखना है। और लोकसभा के लिए हमारे यहाँ से 4 लोग चुने जाते हैं, राज्यसभा के लिए 3 लोग चुने जाते हैं। यदि कंप्लीट पूछ लिया जाए तो 7 लोग हमारे पार्लियामेंट में जाते हैं। जो हमारी विधानसभा है एक सदनीय है, विधान परिषद हमारे यहाँ पे नहीं है, तो विधानसभा के लिए 68 लोगों का ही चुनाव हो पाता है। 68 पूरे हिमाचल प्रदेश को 68 विधानसभा क्षेत्रों में बांटा गया है।
देखिए, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको सबसे पहले जो आपने सबसे इंपॉर्टेंट है जिसमें आपने फोकस करना है, वो फोकस करना है आपने कि जयराम सरकार में जो मंत्री थे, ये हम बात करें जब जयराम सरकार बनी थी, कब बनी थी सरकार? सताईस दिसंबर को बनी थी। यहाँ पे 23 की जगह 27 कर लीजिएगा, ठीक है। सताईस दिसंबर 2017 को जो जयराम जी की सरकार बनी, ठीक है, उस टाइम क्या किया गया, जयराम सरकार जी द्वारा खुद मुख्यमंत्री की शपथ ली गई और उसके साथ में 11 मंत्री बनाए गए, यानी इनकी पूरी के पूरी जो कैबिनेट है वो संपूर्ण हो चुकी थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, देखिए आप लोग लोकसभा के चुनाव आते हैं, फिर अनिल शर्मा, अनिल शर्मा जो मंडी से कांग्रेस के थे, जब 2017 के चुनाव हुए थे तो ये बीजेपी में आ गए थे, चुनाव जीत गए और मंत्री बन गए। लेकिन जैसे ही 2019 में लोकसभा के चुनाव होते हैं तो इनके जो सुपुत्र थे उनके द्वारा कांग्रेस से लोकसभा का टिकट उन्हें मिल जाता है, वे चुनाव लड़ते हैं। और उसके अंततः देखिए काफ़ी दिलचस्प घटना यहाँ पर रहती है, ये बीजेपी के एमएलए है वर्तमान में भी, ठीक है, क्योंकि बीजेपी से उन्होंने जीता है अपना पूरा का पूरा चुनाव, लेकिन इनके पास कोई भी मंत्री पद नहीं, मंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया। सीट नंबर एक आपके यहीं पे खाली हो गई। दूसरी आपको बता दें, जो कांगड़ा जिला है वहीं के काफ़ी एक दिग्गज नेता है किशन कपूर, इनके पास खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री के पद पर कार्यरत थे, ठीक है। तो इनका क्या हुआ, ये एमपी बन गए, लोकसभा के लिए इनका चयन हो गया, एक सीट आपकी यहाँ पर एक खाली हो गई। तीसरी बात करें, कांगड़ा जिला से संबंध रखते थे, पूर्व के स्वास्थ्य मंत्री थे विपिन कुमार जी। तो विपिन कुमार जी को ले गए आप विधानसभा में, इन्हें बना दिया गया विधानसभा का अध्यक्ष। थोड़ा सा आपको और पीछे जाना पड़ेगा, अब बात कर लेते इससे पहले विपिन परमार जी से पहले कौन थे विधानसभा के अध्यक्ष, तो डॉक्टर राजीव बिंदल थे, ठीक है, जो सिरमौर के नाहन से चुन के आए हैं, उनके पास थी विधानसभा की कुर्सी, लेकिन उन्हें बना दिया गया हिमाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का राज्य स्तरीय अध्यक्ष बना दिया गया। लेकिन कुछ समय पहले उनके द्वारा भी इस्तीफा दे दिया और वर्तमान में कश्यप जी है, शिमला संसदीय क्षेत्र से चुन के पहुंचे हैं, उन्होंने भी उनतीस तारीख को यानी पिछले कल उनतीस जुलाई 2020 को ही अपना कार्यकाल संभाला है। ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में होनी चाहिए, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अब बात कर लेते हैं एक अनिल शर्मा जी, विपिन कुमार जी और किशन कपूर के तीन पद हमारे कैबिनेट में काफ़ी लंबे <laughs> समय से खाली चल रहे थे। चौथा पद था भारतीय जनता पार्टी जो कि सत्ताधारी दल है हिमाचल प्रदेश में, उसके अध्यक्ष का, तो उसके ऊपर कश्यप साहब आ गए। अब ये जो तीन पद खाली थे उसकी जगह पे कौन कौन आए, ये आपको समझना है, अच्छे से अपने दिमाग में बैठाना है, क्योंकि प्रश्न यहीं से बनने वाला है। तो याद रखिए 30 जुलाई 2020 को हिमाचल प्रदेश सरकार में कितने मंत्रियों द्वारा कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली, तो इसका सही उत्तर आप करेंगे तीन। जरूर ये प्रश्न आपको किसी न किसी परीक्षा में आने वाला है। तीनों मंत्रियों के नाम आपको यहाँ पे बता देते हैं। नूरपुर से है राकेश पठानिया जी, नूरपुर जिला कांगड़ा में है, राकेश पठानिया जी ने शपथ ले ली है। उसके बाद पोंटा साहिब से संबंध रखते हैं सुखराम जी, ठीक है, तो इन्होंने भी शपथ ले ली है। और घुमारवीं से है राजेंद्र गर्ग जी। तो याद रखिएगा इन तीनों लोगों को मंत्री पद की शपथ दिला दी गई है, ठीक है। ये भी आपने इनके नाम भी याद रखने हैं और इनके चुनाव क्षेत्र भी कहाँ से चुन के आए ये भी आपने याद रखना है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में शामिल हुए तीन नए मंत्रियों को किसके द्वारा शपथ दिलाई गई, इनको ओथ किसके द्वारा दिलाई गई? तो याद रखिएगा जो राज्यपाल होता है जिस भी राज्य का उसी के द्वारा ओथ दिलाई जाती है। तो वर्तमान में हमारे जो राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय जी है, इन्हीं के द्वारा शपथ दिलाई गई। अब आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तेईस की जगह पे सत्ताईस कर दीजिएगा, PDF में हम इसको रेक्टिफाई कर देंगे। सत्ताईस दिसंबर 2017 को जब 68 में से 44 सीट्स जीती थी भारतीय जनता पार्टी ने, प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आए थे, तो उस समय कौन राज्यपाल थे? आपसे प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि सत्ताईस दिसंबर 2017 को गठित जयराम सरकार की कैबिनेट को किसके द्वारा शपथ दिलाई गई थी। कंफ्यूज नहीं होना है, अच्छे से अपने दिमाग में प्रश्न बैठा लीजिएगा तो आप उसका सही उत्तर करेंगे तत्कालीन राज्यपाल आचार्य देवव्रत जी के द्वारा ओथ दिलाई गई थी। वर्तमान में इनका तबादला हो गया है यहाँ से और आजकल कहाँ पर है, गुजरात के राज्यपाल है, ये भी आपने याद रखना है। अब आपसे ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है, कई बार इस तरह के प्रश्न विभिन्न तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं में पहले भी पूछे जा चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश सरकार में मुख्यमंत्री jai ram thakur को मिलाकर कुल कितने मंत्री हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, बारह मंत्री अब एट प्रेजेंट बन चुके हैं। और हिमाचल प्रदेश में jai ram thakur के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार कब बनी थी, सत्ताईस दिसंबर 2017 को बनी थी। 68 में से 44 सीट्स आई थी। बीच में देखिए दो सीट्स खाली भी हुई थी सिरमौर के पश्चात से, जहां से रीना कश्यप उपचुनाव जीत के पहुंची थी और उसके बाद धर्मशाला से विशाल नहरिया जी चुनाव जीत के पहुंचे थे। ये दोनों चीज़ें आपने याद रखनी है। और एट प्रेजेंट यदि बात करें तो हमारी जो विधानसभा है उसमें पांच महिला कैंडिडेट्स आ चुकी है, पांच महिला विधायक है। पिछली बार एचएस में पूछा गया था, उस टाइम स्ट्रेंथ कुछ और थी कि कितनी फीमेल्स एमएलए बन के हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में पहुंची है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश में अभी तक कितने लोग मुख्यमंत्री बन पाए हैं। काफ़ी सरल प्रश्न है लेकिन है बहुत महत्वपूर्ण। इस तरह से वीडियो के अंत तक हम पूरा डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश का जितना भी ये पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, और लास्ट में आपको बताएंगे कुछ महत्वपूर्ण किताबों के बारे में भी। तो बने रहें आप लोग इस वीडियो में अंत तक। सबसे पहले जो प्रथम <clears throat> मुख्यमंत्री बने थे हमारे छोटे से प्रदेश के, उनका नाम है डॉक्टर यशवंत सिंह परमार, जिन्हें हिमाचल प्रदेश का आ, पिता के नाम से भी जाना जाता है। इन्हीं के अथक प्रयासों से आज हिमाचल प्रदेश इस तरह से आगे विकसित हो पाया है। उसके बाद श्री रामलाल ठाकुर जी बने, उसके बाद शांता कुमार जी बने। काफ़ी पॉपुलर मुख्यमंत्री हुए श्री शांता कुमार जी भी, अपनी स्टिक निर्णयों के लिए जाने जाते हैं, अपनी ईमानदारी और अपनी स्टिकता के लिए आज भी जाने जाते हैं। उसके बाद श्री वीरभद्र सिंह कांग्रेस को कैसे दिग्गज नेता मिलते हैं जो कि छह बार तक प्रदेश का नेतृत्व करते हैं।
और उसके बाद फिर हमीरपुर जो हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल के आधार पर यदि हम बात करें तो वहीं से देखिए श्री प्रेम कुमार धूमल जी आगे आते हैं और दो बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं। और छठी बार इतिहास में काफ़ी बड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। मंडी जिला से संबंध रखने वाले श्री jai ram thakur जी मुख्यमंत्री के पद पर बनते हैं। सताईस दिसंबर 2017 को इनके द्वारा मुख्यमंत्री की ओथ ली जाती है। याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश का जो गठन हुआ था पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था। पार्ट सी का जो दर्जा दिया गया था 1951 में दिया गया था। 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान बना और उसके बाद अगले वर्ष से क्या हुआ 1951 में हिमाचल प्रदेश को पार्ट सी स्टेट बना दिया गया। और पूर्ण राज्य की राज्य की प्राप्ति की बात करें 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश पूर्ण राज्य बना था, अठारहवां राज्य बना था ये पूरे भारत की यदि हम बात करें। आपसे भी पूछा जा सकता है हिमाचल प्रदेश में वर्तमान में कौन सी विधानसभा गठित है। जो 2017 में, वर्ष 2017 में चुनाव हुए थे उसमें तेरहवीं विधानसभा का गठन हुआ था। पाँच साल का इसका टेन्योर रहेगा और जो अगले चुनाव होंगे वो कब होंगे, वर्ष 2022 में होंगे हमारे विधानसभा के चुनाव, आपने याद रखना है। और लोकसभा के चुनाव कब होंगे, उन्नीस दो हज़ार चौबीस में होंगे, क्योंकि 2019 में हुए थे, उन्नीस में आप पाँच जमा कर लीजिए, 2024 में होंगे, ये फैक्ट भी याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे जो कैबिनेट मंत्री है इनके पास कौन कौन से कार्यभार है। अभी देखिए इसमें कुछ परिवर्तन भी हो सकता है, यहाँ तक तो ठीक है, वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है आपको, आप इसको बार बार सुन सकते हो। यहाँ से आगे हो सकता है कुछ डिपार्टमेंट्स आगे चले जाएं, लेकिन जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक किसी भी तरह का कोई परिवर्तन इसमें अभी तक नहीं हुआ है। तो आप इसको सुन लीजिएगा, रेक्टिफिकेशंस के लिए PDF में हम इसको रेक्टिफाई करके आपको उपलब्ध करवा देंगे। तो हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है jai ram thakur जी, फाइनेंस वित्त इन्हीं के पास रहता है, सामान्य प्रशासन है, गृह और योजना है, कार्मिक विभाग है। अन्य ऐसे विभाग जिनकी अलॉटमेंट नहीं की गई है उनका निर्वहन मुख्यमंत्री जी द्वारा ही किया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे श्री सुरेश भारद्वाज जी की, जो कि काफ़ी दिग्गज नेता है जयराम सरकार जी के कैबिनेट में। तो यहाँ पर देखिए इनका विधानसभा क्षेत्र है शिमला शहरी से है। शिक्षा मंत्री, उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, संसदीय कार्य, कानून मंत्री ये वर्तमान में है। दूसरे की बात करें, दूसरे है श्री महेंद्र सिंह ठाकुर जी, काफ़ी दिग्गज नेता है, मंडी जिला के धर्मपुर से संबंध रखते हैं, सिंचाई और जन स्वास्थ्य मंत्री, बागवानी, सैनिक कल्याण मंत्रालय इन्हीं के पास है। आगे बात करें श्री रामलाल मार्कंडेय जी की, तो इनका विधानसभा क्षेत्र लाहौल स्पीति है। तो देखिए यहाँ पर इनके पास जो मंत्री विभाग है वो कृषि मंत्री है। हमारे हिमाचल प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा जनता जनार्दन जन इसमें कृषि व्यवस्था के ऊपर ही सर्वाइव करती है। तो याद रखिएगा कृषि मंत्री श्री रामलाल मार्कंडेय है, आदिवासी विकास और IT है। यदि इनमें कुछ परिवर्तन होता है तो आपको अगले वीडियो में उसे रेक्टिफाई करवा दिया जाएगा। श्री गोविंद सिंह की बात करें, विधानसभा क्षेत्र मनाली से चुन के पहुंचे हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण मंत्रालय है इनके पास, फॉरेस्ट मिनिस्ट्री है, जंगल परिवहन, युवा सेवाएं और खेल मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। श्री विक्रम सिंह जी की बात करें तो उनका विधानसभा क्षेत्र है जसवा परागपुर, जिला कांगड़ा से है, इंडस्ट्रियल मिनिस्टर है, आपको ज्ञात होगा गत वर्ष जो इन्वेस्टर मीट हुई थी, काफ़ी सफल आयोजन किया गया था इनके सजग प्रयासों के द्वारा। उद्योग मंत्री, इंडस्ट्री, श्रम और रोजगार, टेक्निकल एजुकेशन, व्यावसायिक और औद्योगिक प्रशिक्षण मंत्रालय इन्हीं के पास है। आगे बात करेंगे श्री राजीव सैजल जी की, तो विधानसभा क्षेत्र कसौली, सोलन से चुन के आए हैं और इनके पास जो मंत्रालय है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय इन्हीं के पास है। आगे बात करेंगे श्री वीरेंद्र कंवर जी, तो विधानसभा क्षेत्र कुटलैहड़ ऊना से चुन के आए हैं और ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री है। ग्रामीण विकास, पंचायती राज, पशुपालन, मछली पालन सारे मंत्रालय इन्हीं के पास है। और इस वर्ष हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज चुनाव भी प्रस्तावित है, तो इनकी भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान या रोल यहाँ पर रहता है। समाचार पत्रों की काफ़ी सुर्खियों में रहते हैं। याद रखिएगा, छोटी परीक्षा में इनका नाम पूछा जा सकता है यदि किसी तरह का कोई भी परिवर्तन इनके पोर्टफोलियो में नहीं होता है। एकमात्र महिला है जिनका नाम है श्रीमती सरवीन चौधरी जी, जो कि जयराम के ग्यारह मंत्रियों में एकमात्र महिला है। जो यूनिक चीज़ होती है वो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है यदि आपने किसी परीक्षा को क्वालिफाई करना है। तो श्री सरवीन चौधरी जी के बारे में याद रखिएगा, इनका जो विधानसभा क्षेत्र है शाहपुर जिला कांगड़ा है और शहरी विकास मंत्री, शहरी विकास टाउन एंड कंट्री प्लानिंग आवास मंत्रालय इन्हीं के पास है। ये वो तीन नए चेहरे हैं जिनके पास अभी देखिए आप यहाँ पर परिवर्तन हुआ है, ये नए तीन चेहरे शामिल हुए, श्री सुखराम जी, श्री राकेश पठानिया, श्री रा, श्री राजेंद्र गर्ग जी। तो अच्छे से आपने पूरा का पूरा वीडियो आई थिंक के आपने कर लिया है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो के अंत में आपको बता दें, हमारी दो काफ़ी महत्वपूर्ण किताब है जिसमें हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन संपूर्ण जानकारी हिमाचल प्रदेश की करीब दस हज़ार प्रश्न पत्रों क्वेश्चन का बैंक इस बुक में तैयार हो जाता है। दूसरी तरफ हमारी हाफ ईयरली मैगजीन जिसमें आपको मिलेंगे हिमाचल प्रदेश गिरिराज राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स का स्टिक सारांश। दोनों किताबों को खरीदने से पहले आप कमेंट सेक्शन में जाइएगा, वहां पे आपको उनका PDF प्रीव्यू मिल जाएगा, उसको देख लीजिएगा। यदि आपको अच्छा लगेगा तो हमारी वेबसाइट में जाकर जरूर इन किताबों को परचेस कर लीजिएगा। ये दोनों किताबें हमारी विभिन्न तरह के डीलर्स के पास भी उपलब्ध है। प्रकाश एंटरप्राइजेज मंडी में उपलब्ध है, अजय बुक डिपो ढालपुर कुल्लू में उपलब्ध है, Kiran book depot Bilaspur, Awasthi books and sports Joginder Nagar, modern book shop Dhalpur Kullu, Raj book depot आपका सरकाघाट जिला मंडी में भी दोनों किताबें उपलब्ध है। मोहन जनरल स्टोर मेन बाजार हमीरपुर, अग्रवाल जनरल स्टोर कांगड़ा। आगे बात करें आपकी Goyal book depot Palampur, Sharma book depot Banjar district Kullu, unique book house है शिमला में लोअर बाजार के पास है, इनके पास भी ये दोनों किताबें हमारी उपलब्ध है। डडवाल बुक जोन धर्मशाला में किताबें उपलब्ध है। आगे बात करें सिरमौर में भी हमारी किताबों की पहुंच सुनिश्चित हो चुकी है। गुरु कृपा, ठीक है, इनके पास काफ़ी लिमिटेड स्टॉक है, आप जल्दी से इनके नंबर पे कॉल करके अपने लिए ये दोनों किताबों की कॉपी बुक करवा लीजिए। और उसके बाद देखिए विनय गुप्ता, विनय गुप्ता जी है कॉलेज रोड कांगड़ा, इनके पास भी किताबें हमारी पहुंच चुकी है। तो आप इन डीलरों के माध्यम से भी इन किताबों को मंगवा सकते हो या इनकी दुकानों में जाके किताब को चेक करके परचेज भी कर सकते हो। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.